અમે ગોંડલ ગામના ગોરી રાત મચકો મચકો કાર.
आज ये दास्ता है भारतीय कन्नड़ सिनेमा की मशहूर अदाकारा, निर्माता और सामाजिक कार्यकर्ता की, जिसने अपने दौर में अपने रंगरूप और बेहद खूबसूरती की बदौलत पूरी दुनिया में वो नाम बनाया जिसको आज तक पूरे सम्मान के साथ याद किया जाता है।
મીડિયો નમો હમારે મનડે નથી કે તારે હૈડે।
लेकिन इस अभिनेत्री की जिंदगी में ऐसा क्या हुआ था कि हिंदी सिनेमा के 111 सालों के इतिहास में ये एक ऐसी एकलौती अभिनेत्री थी जो देश के लिए शहीद अभिनेत्री कहलाई। इस अभिनेत्री को भारत सरकार ने किस जुर्म में गिरफ्तार करके आठ महीने जेल में डालकर दी दिल दहला देने वाली सजा। जेल में इस अभिनेत्री के साथ ऐसा क्या हुआ था कि इनको अपने ही मल मूत्र में रहना पड़ा था और क्यों इस अभिनेत्री को किया गया था सबके सामने एकदम नंगा।
As a woman comes in, she is stripped naked in front of everyone.
क्यों भारत की प्रधानमंत्री Indira Gandhi ने ढाए इस अभिनेत्री के ऊपर वो जुल्म जिनको सुनकर पूरी दुनिया की महिलाओं में बैठ गया डर। कैसे इस अभिनेत्री की मौत के लिए आज भी भारतीय इतिहास में काले अक्षरों में लिखा गया Indira Gandhi का नाम। बताएंगे और भी बहुत कुछ इस शर्मनाक और अपमानजनक जिंदगी और मौत की दास्तां। आप बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। आज हम ऐसे अभिनेत्री की जिंदगी के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसे भले ही दुनिया ने आज भुला दिया हो, लेकिन भारतीय राजनीति और भारतीय लोकतंत्र में इस अभिनेत्री के नाम को हमेशा याद रखा जाता है। इस अभिनेत्री के नाम से आज भी क्यों भारतीय सांसद गूंज उठता है, क्यों इस अभिनेत्री के नाम पर गांधी परिवारों को काले अक्षरों में काला धब्बा माना जाता है, क्यों इस अभिनेत्री की जिंदगी से ज्यादा इनकी मौत बन गई पूरी दुनिया में चर्चा का विषय। इतनी महान और शहीद कहलाई है अभिनेत्री कोई और नहीं बल्कि वो थी कन्नड़ और हिंदी सिनेमा की एक्ट्रेस स्नेहलता रेड्डी। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Anu Raja चैनल में। स्नेहलता रेड्डी का जन्म साल 1932 को आंध्र प्रदेश में धर्मांतरित ईसाई परिवार में हुआ था। स्नेहा का जन्म तब हुआ था जब इनका परिवार काफी दुख और तकलीफों में जी रहा था, लिहाजा स्नेहलता का बचपन काफी दुख और तकलीफों में गुजरा। जैसे जैसे वो बड़ी होती जा रही थी, अपने आसपास अंग्रेजों का जुल्म देख रही थी। इसी की वजह से ये काफी क्रांतिकारी और बगावती लड़की बन गई थी, जिनका मन पूरी तरह से ब्रिटिश राज के खिलाफ हो गया था। इसी सब को देखते हुए उन्होंने अपना ईसाई नाम बदलकर भारतीय नाम स्नेहलता रेड्डी रख लिया था और हमेशा के लिए भारतीय कपड़े और वेशभूषा अपना लिया। ये ब्रिटिश कंपनी के खिलाफ थी। ये अपने कॉलेज के समय से ही आज़ादी के ऊपर बेस नाटकों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया करती थी ताकि लोग देश के आज़ादी के प्रति जागरूक हो सके।
इसी वजह से स्नेहलता की रुचि नाटकों में दिन प्रतिदिन बढ़ती चली गई। कॉलेज के पढ़ाई के बाद स्नेहलता एक थिएटर ग्रुप मद्रास प्लेयर के थिएटर ग्रुप से जुड़ गई। थिएटर के दिनों में इनके नाटकों को देखने के लिए पट्टाभिराम रेड्डी आया करते थे। वो अक्सर थिएटरों से ही कलाकारों को अपनी फिल्मों के लिए चुना करते थे। इन्हीं नाटकों के जरिए स्नेहलता और पट्टाभिराम रेड्डी की मुलाकात हुई। बातचीत में दोनों के विचार काफी एक दूसरे से मेल खाते थे, लिहाजा इनकी दोस्ती कब मोहब्बत में बदल गई इन दोनों को पता ही नहीं चला। और आगे चलकर इन दोनों ने परिवार के खिलाफ जाकर शादी भी कर ली और शादी के बाद स्नेहलता रेड्डी तो फिल्मों में काम करने लगी, जिसमें ज़्यादातर फिल्में इनके पति के द्वारा ही बनाई गई थी। स्नेहा उस दौर में उन्हीं फिल्मों का हिस्सा हुआ करती थी जिन फिल्मों के जरिए समाज में चल रही कुप्रथाओं का जोर होता था, इसलिए उस वक्त ना समझ समाज में इनकी फिल्मों का काफ़ी ज़्यादा विरोध हुआ करता था। तब इनकी ऐसी एक फिल्म थी जिसे कन्नड़ सिनेमा की आज तक की सबसे ज़्यादा मशहूर फिल्म माना जाता है। उस फिल्म का नाम था संस्कार। साल 1971 में इस फिल्म को लेकर सेंसर बोर्ड में रिलीज को लेकर ऐसा बवाल हुआ कि इस फिल्म को चार सालों तक लटका कर रखा। लेकिन जब कोर्ट में पहुंचा और कोर्ट की अनुमति मिलने के बाद इस फिल्म को रिलीज किया गया, तो जब यह फिल्म रिलीज हुई तो समाज में इस फिल्म ने नई क्रांति ला दी। इस फिल्म के ऊपर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड्स की मानो जैसे बरसात हो रही हो और इसी फिल्म से स्नेहलता रेड्डी पूरी दुनिया में मशहूर हो गई और वह तब से राष्ट्रीय फिल्म अभिनेत्री के तौर पर जाने जाने लगी। इस फिल्म के बाद स्नेहलता ने बेंगलोर और मद्रास में थिएटर ग्रुप की स्थापना की। इन थिएटर के जरिए पूरे समाज और महिलाओं के प्रति हो रही अत्याचार और कुप्रथाओं को उजागर किया जाता था और स्नेहा इन सब में सबसे आगे रहती थी। इसी के साथ साथ इनकी इमेज एक अभिनेत्री के साथ साथ सामाजिक कार्यकर्ता की भी बन गई। इसी वजह से इनके कामों की चर्चा राजनीति के बड़े से बड़े राजनेताओं के बीच में होती थी और इसी राजनीति में एक नाम था जॉर्ज फर्नांडिस, जो भारतीय राजनीति के एक मशहूर समाजवादी नेता है। स्नेहलता रेड्डी और जॉर्ज फर्नांडिस की दोस्ती काफी अच्छी थी, लेकिन स्नेहलता को कहाँ पता था कि आगे चलकर ये दोस्ती उनकी जिंदगी को पूरी तरह से नरक और बर्बाद कर देगी। 25 जून 1975 की वो काली रात, जिस दिन देश में वो हुआ जिसकी किसी ने भी कल्पना नहीं की थी। 25 जून 1975 को देश की पूर्व प्रधानमंत्री रेडियो पर देश को संबोधित करते हुए देश में आपातकाल लगाने की घोषणा की।
भाइयों और बहनों, राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है। इससे आतंकित होने का कोई कारण नहीं है।
इस आपातकाल में देश के हर एक नागरिक को देश के खिलाफ या देश के साथ या देश के पक्ष में बोलने की पाबंदी लग गई। देश के सभी नेताओं, सामाजिक कार्यकर्ताओं को देश के खिलाफ या देश के पक्ष में कुछ बोलते हुए नजर आए तो उनको पकड़कर जेल में डाल दिया गया। कुछ नेता मौके का फायदा उठाकर अंडरग्राउंड हो गए और उन्हीं में से एक थे जॉर्ज फर्नांडिस। दरअसल जॉर्ज फर्नांडिस का पकड़ा जाना इसलिए जरूरी था क्योंकि जॉर्ज फर्नांडिस आपातकाल से पहले से ही रेलवे कर्मचारियों के लिए बेहतर काम, बेहतर वेतनों के लिए इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ हड़तालें कर चुके थे और ये हड़ताल ऐसी बन गई जो दुनिया की उस वक्त की सबसे बड़ी हड़ताल थी।
आपातकाल के समय स्नेहलता रेड्डी की बात जॉर्ज फर्नांडिस से हुई थी और उन्होंने बताया कि वो किस तरह से पूरे देश में इंदिरा गांधी के खिलाफ एक मूवमेंट चलाने वाले हैं। लेकिन तब जॉर्ज फर्नांडिस का यह प्रस्ताव स्नेहलता को सही नहीं लग रहा था, क्योंकि स्नेहा अहिंसावादी थी और जॉर्ज फर्नांडिस उस समय हिंसा की बात कर रहे थे, लिहाजा स्नेहा उनसे अलग हो गई। लेकिन इन दोनों की दोस्ती की खबर इंदिरा गांधी को थी, इसीलिए इंदिरा गांधी जॉर्ज फर्नांडिस को पकड़ने के लिए शिकंजा कसते हुए स्नेहलता रेड्डी के पीछे लग गई। 27 अप्रैल 1976 की वो शाम जब स्नेहलता और उनके पति पट्टाभी बेंगलोर से मद्रास एक जरूरी काम से निकले और ठीक यही वो वक्त था जब मुसीबत स्नेहलता रेड्डी के जीवन में घुस गई। उनकी जिंदगी दुख तकलीफों के सागर में डूबने वाली थी। दरअसल स्नेहलता रेड्डी और पट्टाभी मद्रास आए और उधर बेंगलोर में उनके घर पर पुलिस पहुंची और उन्होंने बड़ी कठोरता के साथ उनके बूढ़े माता-पिता और बच्चों को पूछताछ शुरू कर दी और पूरे घर के एक-एक सामान को तोड़-फोड़ कर नष्ट कर दिया। अपने घर में हो रहे इस तांडव से स्नेहलता बेखबर थी। ऐसे में उनके एक दोस्त ने उनको फोन कर कर सारी सूचना दे दी। तभी वो वहां से घर लौटे और जैसे ही वो घर पर पहुंची और देखा कि उनके परिवार को पुलिस बेबुनियाद तरीके से उठाकर लेके गई। और जैसे ही स्नेहलता रेड्डी अपने पूरे परिवार को छुड़ाने के लिए पुलिस के पास पहुंची, पुलिस ने स्नेहलता रेड्डी के परिवार को छोड़ दिया और उनको वहां पर पूछताछ के बहाने रोक लिया। तीन दिन तक मानसिक तनाव को झेलते हुए स्नेहलता रेड्डी को और परिवार को कुछ पता ही नहीं चल रहा था कि आखिर ये सब क्या और क्यों हो रहा है, किस वजह से हो रहा है। पट्टाभी रेड्डी ने जब अपनी पत्नी स्नेहलता के बारे में पता किया तब उनको पता चला कि स्नेहा को पुलिस ने बड़ोदरा डायनामाइट केस में आरोपी बनाया है। पुलिस के मुताबिक स्नेहलता संसद भवन, कुछ मंत्रालयों और दिल्ली की कुछ प्रमुख इमारतों को बॉम्ब से उड़ाने की साजिश रच रही थी और इसके साथ साथ इनके ऊपर मीसा एक्ट भी लगा दिया। मीसा एक्ट वो एक्ट था जिसमें सरकार के खिलाफ बोलने वाले किसी भी इंसान को पकड़कर जेल में डाल दिया जाता था। लेकिन अभी तक स्नेहलता के साथ जो भी हो रहा था वो सिर्फ एक दिखावा था। असल में इंदिरा गांधी तो स्नेहलता के जरिए सिर्फ जॉर्ज फर्नांडिस का पता लगवाना चाहती थी, लेकिन स्नेहलता जॉर्ज फर्नांडिस के बारे में उस वक्त कुछ भी नहीं जानती थी। लिहाजा जॉर्ज फर्नांडिस की जानकारी स्नेहलता से जुटाने के लिए उनके साथ जुल्मों का वो खेल रचा कि किसी की भी रूह कांप जाए। सबसे पहले स्नेहलता रेड्डी को बैंगलोर की सेंट्रल जेल में ले जाया गया, जहां इनको सभी और बाकी लोगों से अलग काल कोठरी में बंद कर दिया गया, जिस काल कोठरी में हमेशा अंधेरा रहता था, जिसमें इंसान का शरीर पूरी तरह से आता भी नहीं था। उसी छोटे से बैरक में इंसान के मलमूत्र पास करने के लिए एक छोटा सा छेद हुआ करता था, जहां कीड़े मकोड़े और मच्छरों की भरमार रहती थी। ऐसे में आप खुद ही कल्पना कर सकते हैं कि ऐसी भयानक सजा में स्नेहलता रेड्डी ने खुद को ऐसी जगह पर कैसे रखा होगा, जबकि स्वास्थ्य को लेकर उनको सांस लेने में दिक्कत होती थी क्योंकि वो अस्थमा की मरीज थी। स्नेहलता रेड्डी उसी काल कोठरी में थी और उसी में वो मलमूत्र भी कर रही थी। बदबू और मलमूत्र में सनी होने के कारण स्नेहलता रेड्डी बेगुनाह होते हुए भी नरक से बदतर सजा भुगत रही थी। उनकी ये सजा यहीं पर खत्म नहीं हुई। इसी जेल में एक टॉर्चर रूम भी था जहां स्नेहलता रेड्डी को लेकर जाते थे, जहां पूछताछ के नाम पर उनके बदन से उनके पूरे कपड़े उतार दिए जाते और उनके मना करने पर उनको मारा पीटा जाता। और जबरदस्ती उनको सबके सामने बिना कपड़ों के रखा जाता था। स्नेहलता रेड्डी उस तकलीफ से गुजर रही थी जो कभी भी उन्होंने सपने में भी नहीं सोची थी। उन्हें जेल में बद से बदतर खाना दिया जाता था और उनको नई सी नई सजाएं दी जाती और जॉर्ज फर्नांडिस के बारे में पूछा जाता, लेकिन जब उनको कुछ पता ही नहीं था तो वो जवाब भी क्या देती। लेकिन स्नेहलता की किसी ने भी एक ना सुनी। सरकार ने उन पर हर वो जुल्म किया, वो यातनाएं दी जिसका कोई अंत नहीं था। इनकी इसी जेल में अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी जैसे बड़े नेता भी बंद थे और ये लोग जेल में दूर कहीं आधी रात को एक महिला की चीखने चिल्लाने की आवाजें सुनते थे, जो बाद में उनको पता चला था कि वो आवाज स्नेहलता रेड्डी की होती थी जो दर्द में चीखती थी, दहाड़ती थी। इतना दुख और दर्द झेलने के बाद स्नेहा मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से कमजोर हो गई थी। उनको अस्थमा की वजह से काफी ज्यादा तकलीफ झेलनी पड़ रही थी। इसी तकलीफ की वजह से उनको अस्थमा के अटैक आने लगे। इसकी वजह से वो तड़पने लगी, बिलखने लगी, लेकिन उनको जेल में कभी भी कोई भी दवाई नहीं दी जा रही थी। उधर स्नेहलता का पूरा परिवार परेशान था। उनको कुछ नहीं पता था कि स्नेहा के साथ जेल में आखिर क्या हो रहा है। लेकिन आठ महीने बीत जाने के बाद स्नेहलता रेड्डी के घर में एक अनजान फोन बजा जो उनकी बेटी नंदा रेड्डी ने उठाया। फोन में आवाज आई कि उनकी मां स्नेहलता रेड्डी को विक्टोरिया हॉस्पिटल लाया गया है, आप लोग उनसे मिलने को आ सकते हैं। जिसके बाद पूरा परिवार तुरंत हॉस्पिटल पहुंचा और वहां स्नेहलता रेड्डी की हालत देखकर सबके होश फस्त हो गए। उन्होंने देखा कि स्नेहलता रेड्डी बिल्कुल कमजोर हो गई थी, उनकी हड्डियां निकल आई थी, हर जगह चेहरे और शरीर पर चोटों के निशान थे। इसी बीच उनकी बेटी नंदा अपनी मां को गले लगाकर जोर जोर से रोने लगी और स्नेहलता भी फूट फूट कर रोने लगी। हॉस्पिटल में छोटा सा इलाज करने के बाद फिर से स्नेहलता को बैंगलोर के जेल में डाल दिया गया। बीमार और लाचार स्नेहा दिन प्रतिदिन टूटते चले गई। तभी उनको फेफड़ों में भी संक्रमण हो गया था। उनकी हालत ऐसी खराब हो गई थी कि लगने लगा था कि न जाने कब उनकी मौत ही हो जाए। लिहाजा जेल प्रशासन ने डरते हुए उनको कुछ दिनों के लिए पैरोल पर छोड़ दिया और 15 जनवरी 1977 को स्नेहा जेल से बाहर आ गई।
अस्थमैटिक कोमा में जाते जाते जब उनकी हालत बिगड़ी तो पेरोल पर उनको 15 जनवरी 77 में छोड़ा।
लेकिन स्नेहलता जेल से बाहर आने के बाद भी जेल में जो उनके साथ सुलूक हुआ था उसके बारे में सोचते रही थी और दोबारा जेल जाना पड़ेगा इस बात को सोचकर वो पूरी तरह से कांप उठती। और इसी सब सोच और कश्मकश में जेल से छूटने के पाँच दिन बाद ही उनकी मौत हो गई और स्नेहा हमेशा हमेशा के लिए उस जुल्म और नर्क की दुनिया से अलविदा कह गई। स्नेहा जिंदगी की जंग को हार गई थी। पुलिस के पास स्नेहलता के खिलाफ कोई भी सबूत नहीं था, फिर भी आठ महीने उनको जबरदस्ती जेल में रखा था। एक महान अभिनेत्री, लेखिका और सामाजिक कार्यकर्ता होने के बाद भी इस अभिनेत्री को जेल में वो सजा दी गई जो किसी आतंकवादी को भी नहीं दी जाती। स्नेहलता को उस जुर्म की सजा दी गई जिसमें उनका हाथ नहीं था और ना ही उनका कोई कसूर था। स्नेहलता की बेटी नंदा आज भी माँ के साथ हुए सुलूकों को बारे में सोचकर कांप उठती है और वो आज भी Indira Gandhi को अपनी माँ का कातिल मानती है।
चार्जशीट में इस औरत का नाम नहीं था और पांच दिन बाद उनका देहांत हो गया।
जेल के दिनों में स्नेहा ने एक लेटर लिखा था। उस लेटर में उन्होंने अपने ऊपर हुए सारे जुल्मों के बारे में लिखा था, जिसे उनके मरने के बाद एक प्रिजनर डायरी के नाम से पब्लिश किया गया था। स्नेहलता रेड्डी की बेटी एक पत्रकार है और एक सामाजिक कार्यकर्ता भी है। वो अपनी माँ के मौत को हमेशा हत्या के रूप में देखती है, गांधी परिवार को इसका जिम्मेदार ठहराती है और इसीलिए वो अपनी माँ को आपातकाल का पहला शहीद मानती है। स्नेहलता रेड्डी भले आज हमारे बीच में नहीं हो, लेकिन साउथ इंडस्ट्री में आज भी उनको बड़े सम्मान के साथ याद किया जाता है। उनको लोग शहीद का दर्जा देते हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि Indira Gandhi ने आपातकाल क्यों लगाया था? स्नेहलता रेड्डी की क्या गलती थी जिसकी वजह से ये महान अभिनेत्री दुनिया से चली गई? अपने जवाब हमें comment करके ज़रूर बताएं और अगर आपके पास स्नेहलता रेड्डी के बारे में कोई भी सच हो तो हमारे साथ शेयर ज़रूर करें। आपका और हमारा रिश्ता यूं ही बना रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत जल्द मुलाकात होगी और एक सच्ची कहानी, सच्ची बायोग्राफी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें, अपना परिवार का ख्याल रखें, सुरक्षित रहे। धन्यवाद।